नमस्कार UFT News 24 में आपके साथ मैं हूँ सिमरन कौर तो मौके पर 112 की टीम आई तो पूछने पर बतलाया गया कि पडोस के लड़के ने हमारी बेटी के साथ दुशकर्म किया है 112 नमबर पुलिस ने घटना होने की सूचना करचना थाना में दी तो करचना पुलिस महिला कॉंस्टेबल सहित घटना स्थल पर पहुँची दोनों पक्षों को थाने पर लेकर आया गया उसके बाद इस घटना की सूचना CEO करचना राज़िश कुमार यादव को हुई तो पेडिता के घर जाकर जाच परतल किया गया लड़की की मा ने पूरी घटना के बारे मतलाया तो उसके बाद सही तत्यों की जाच परताल के लिए पीडित बच्ची को जाच के लिए मेडिकल के लिए भेजा गया है और जाच सही साबित पाए जाने पर आरोपी यूअक पर कानूनी कारवाई की जाएगी